आम तोर पर प्राणवायू से ही आपकी सांसें और विचार प्रक्रिया चलती है। ऐसा हुआ तो शरीर में जड़ता आ जाएगी। ना भी और गले के गड़े के बीच आपके प्राण सही तरीके से काम नहीं करेंगे। आपकी सांसे, विचार प्रक्रिया और सूंगने की शक्ती कम हो जाएगे। एक जिवन्त इनसान बनने के लिए ये तीनों बहुत जरूरी हैं। तो आप खून के प्रवाह के बारे में सोचते हैं और दूसरी ग्रंथियों के बारे में भी जिनसे आपका मूड और अनुभव तै होते हैं पर उससे भी गहरा कुछ है। यानि पहली चीज है उर्जा की गती सिस्टम में सभी वाईयों की हलचल में रुकावट नहीं होनी चाहिए। तो शरीर में विशेश रूप से सिर में महत्वपूर्ण मार्ग हैं अगर ये मार्ग ब्लॉक हो जाएं तो खुद को उल्लासित रखना महनत का काम होगा। तो इसे आधार मानते हुए हम अगली पाँच पूर्णिमाओं पर उस सिस्टम को समझेंगे जिससे आनन्द और उल्लास पैदा होता है। तो ये सिस्टम क्या है? हमें क्या करना चाहिए? वायू शब्द का अर्थ है वो जो चलता है। इसे आम तोर पर हवा कहते हैं, अभी यहां तेज हवा है, यह आसानी से महसूस हो रही है, हवा से कई चीजें हिल रही हैं। तो वायू नाम का ये पहलू, जो गती करता है, ये एक तत्व है। शरीर में ये बुन्यादी रूप से पांच वायू के रूप मौजूद हैं। अगर आप इसे और गहराई से समझना चाहें, तो दस वायू हैं। अगर आप सभी पेचीदगियां जानना चाहें, तो 84 वायू हैं। पर वे बहुत सूक्ष में हैं। उन्हें अच्छे से समझने के लिए आपको कई जन्म लेने पड़ेंगे। आम तोर पर अगर आप पांच वायूँ को सक्रिय कर लें, तो बाकी भी सक्रिय होकर काम करने लगेंगी। इनका नाम वायू है क्योंकि सिस्टम की हर हलचल इन से होती है। पाचन प्रक्रिया में हल्चल इन्हीं पंचवाईयों से होती है, चक्र चलने चाहिए, पोशक तत्व शरीर में फैलने चाहिए, कोशिकाओं या सेल्स से कच्रा साफ होना चाहिए, हर चीज के लिए हल्चल जरूरी है, अगर हल्चल रुख जाएगी, तो आप देखेंगे कि शरीर में जीवन टिक नहीं पाएगा, तो ये हल्चल पूरी तरह से हो रही है, या आधिय धूरी है, हम इसी पर ध्यान देना चाहते हैं। सांस लेने का सही तरीका क्या है, आप बच्चों को देखें, आप पाएगे कि सोते समय बच्चों की सांसें काफी हद तक गले के गढ़े से नाभी के बीच होती हैं, उसका पेट नहीं पूलता, बस यहां से यहां तक, यहां नहीं। बड़ी उम्र के कुछ लोग शायद पूरे पेट से सांस लेने लगे हों। ऐसा होगा तो शरीर में जड़ता आ जाएगी। अगर आपकी नाभी के नीचे गैस पैदा होती है, यानि अगर आप वैसी चीजे खाते हैं, जिन्होंने इनर एंजिनेरिंग की है, उन्हें हम ये बता चुके हैं, अगर आप बहुत जादा कंद युक्तिया ट्यूब्रस चीजें जैसे आलू वगरा खाते हैं, तो आपकी नाभी के नीचे गैस पैदा होगी। आज दुनिया भर में ऐसा हो रहा है, जैसे जैसे दुनिया के लोग या मूर्ख सोचते हैं कि वे ज्याद से ज्यादा आधुनिक हो रहे हैं, उनका भोजन उतना ही पुराना होता जा रहा है। वे सोचते हैं ताजा भोजन असभ्यों के लिए है, जो खुद को सभ्य मानते हैं, वे सूपर स्टोर से एक बॉक्स खरीदते हैं, जिस पर लगा प्लास्टिक वे फैंक देते हैं। ये जानते हुए कि इस से परियावरण को नुकसान होगा, और कैन आम तोर पर प्लास्टिक या अलुमिनियूम का होता है। वे उसे माइक्रोवेव में गर्म करते हैं, जो खाने से पहले एक और गल्ती है, ये शायद कम से कम तीन महीने पुरा ना हो। नहीं नहीं, वो रेफ्रिजरेटर में था, उसमें प्रिजर्विटिव हैं, ताकि वो भोजन खराब न हो। ये दोहरी भूल है। अब योग परंपरा में आपको हर पकी हुई चीज जादा से जादा डेड़ घंटे में खा लेनी चाहिए। कुछ चीजों के लिए चार घंटे तक ठीक है, उसके बाद नहीं खाना चाहिए। वो चाहे जितना भी स्वादिष्ट या अच्छा हो, उसे छूना नहीं चाहिए, क्योंकि उससे सिस्टम में गैस बनेगी। गैस बस केवल पेट में ही नहीं है, जो आप आसानी से महसूस कर सकते हैं, पर आपके सिस्टम में वायू बनेगी, जो आपकी प्राण वायू के खिलाफ काम करेगी। यानि उससे आपकी सांसे, आपके विचार और आपकी सूंगने की शक्ति, ये चीजें धीरे धीरे कमजोर होती जाएंगी, एक जिवन्त इंसान बनने के लिए ये तीनों बहुत सरूरी हैं, ये सभी प्राणों को अलग-अलग मात्राओं में सक्रिय करने के अलग-अलग तरी ये लाएंगी.